अस्सलाम वालेकुम। आज की जो हमारी वीडियो है वो है टीचिंग मेथड के बारे में। तो टीचिंग मेथड में सबसे पहले जो मैं मेथड एक्सप्लेन कर रही हूँ वो है लेक्चर मेथड। लेक्चर मेथड सबसे पहले इसीलिए एक्सप्लेन कर रही हूँ क्योंकि ये बहुत ही पुराना मेथड है टीचिंग का और इसको हम chalk and talk method कहते हैं। Chalk and talk method हम इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि हम लिखने के साथ साथ बात कर रहे होते हैं, बोल रहे होते हैं, तो हम इसको इसलिए कहते हैं chalk and talk method. और इसको हम Traditional मेथड कहते हैं। ये बहुत ही पुराना मेथड है, तरीका है पढ़ाने का। इस मेथड में क्या होता है कि जो टीचर होता है वो अपना कंटेंट बच्चों को पढ़ा रहा होता है, कोई भी चीज़ पढ़ा रहा होता है अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड। और वो जो चीज़ कंटेंट बच्चों को पढ़ा रहा होता है वो उसमें जेस्चर्स यूज़ करता है, मतलब अपना कम्युनिकेशन बच्चों के साथ यूज़ करता है। अब यहाँ पे कम्युनिकेशन क्या होती है कि टू वे प्रोसेस होती है जिसमें बच्चे और टीचर दोनों इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन यहाँ पे कम्युनिकेशन वन वे होती है क्योंकि टीचर ही सारी इन्फॉर्मेशन बच्चों को दे रहा होता है। और उसके अलावा कंटेंट बच्चों को कैसे दिया जाता है, वॉइस के थ्रू दिया जाता है, बोल के दिया जाता है। अपने लेक्चर के दौरान पोजीशन चेंज करके, ये ना हो कि स्टिल एक ही जगह पे खड़े होकर लेक्चर दिया जाए, बल्कि अपनी पोजीशन बार बार चेंज की जाए, अपने फेशियल एक्सप्रेशंस चेंज किया जाए। स्टिल एक ही फेशियल फेशियल एक्सप्रेशन फेस पे नहीं होना चाहिए, बल्कि बार बार अपने फेशियल एक्सप्रेशंस चेंज करना चाहिए, इससे बच्चे भी एक्टिव होते हैं। सेकेंडली हम लेक्चर मेथड टीचर यूज़ करता है अपने क्लासरूम में, इसमें बहुत सारे रिसोर्सेज यूज़ करता है पढ़ाने के दौरान। तो एक चीज़ इसमें ये भी आ जाती है लेक्चर मेथड में कि यहाँ पे स्टूडेंट पैसिव लिसनर कहा जाता है। पैसिव लिसनर स्टूडेंट्स को इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें सिर्फ टीचर बोल रहा होता है और बच्चे सिर्फ खामोशी से सुन रहे होते हैं। इसीलिए हम कहते हैं कि लेक्चर मेथड में जो बच्चे हैं वो पैसिव लिसनर है। और सेकेंडली हमारे पास आ जाता है कि प्रिंसिपल्स ऑफ लेक्चर मेथड क्या है। तो इसमें क्या होता है कि स्टूडेंट्स सिर्फ सुन रहे होते हैं जो टीचर बोल रहा होता है। और प्रिंसिपल इसका मेन ये भी है कि बच्चों की प्रीवियस नॉलेज को देख के टीचर न्यू नॉलेज को एक्सप्लेन करता है। अब हमें लेक्चर मेथड कब यूज़ करना चाहिए, when to use lecture method, ये हमें तब यूज़ करना चाहिए जब हमारे पास बहुत बड़ी यूनिट हो और हमें बहुत सारे ऑडियंस को एक एट अ टाइम पढ़ाना हो। तो हम एक बड़े यूनिट को एक ही टाइम में कवर करके पढ़ा सकते हैं, वो सिर्फ एक ही मेथड के थ्रू हो सकता है, वो हमारे पास लेक्चर मेथड है। अब ये जो लेक्चर मेथड है ये इफेक्टिव इसलिए भी है कि स्टूडेंट्स को, प्यूपल्स को और हमारी जो ऑडियंस है सुनने वाली उनको मोटिवेट करता है कि वो अपने सब्जेक्ट में इंटरेस्ट लें। थर्ड वन इसमें ये है कि ये हमारा टाइम भी बचाता है क्योंकि बहुत सारे लोग हमारे सामने बैठे होते हैं, ऑडियंस, बहुत सारे स्टूडेंट्स एक ही वक्त में हम सारी एक ही वक्त में जो इन्फॉर्मेशन हमारे पास होती है वो हम एक ही टाइम में पूरी क्लास को दे सकते हैं, इसलिए ये टाइम बचाता है। यहाँ पे स्टेप्स कौन कौन से लेक्चर मेथड के लिए चार स्टेप्स है। सबसे पहले प्रिपरेशन ऑफ द लेक्चर कि जो टीचर जब लेक्चर डिलीवर कर रहा है तो लेक्चर डिलीवर करने से पहले वो अपने लेक्चर को प्रिपेयर कर ले, ये बहुत ही ज़रूरी है। तो प्रिपरेशन ऑफ लेक्चर में सबसे पहले टीचर जो है अपना ऑब्जेक्टिव सेट कर ले कि वो बच्चों से क्या चीज़ अचीव करना चाह रहा है, उस हिसाब से वो अपना लेक्चर प्रिपेयर करे। सेकेंडली कि वो अपना जो लेक्चर है उसका इंट्रोडक्शन इंट्रोड्यूस कैसे करवाएगा, तो हमेशा लेक्चर का इंट्रोडक्शन जो होता है वो प्रीवियस नॉलेज से बच्चों की लेके और न्यू कंटेंट उनको इंट्रोड्यूस करवाता है। मतलब सबसे पहले ये नहीं है कि आज हम ये पढ़ा रहे हैं, सबसे पहले वो उस जो वो पढ़ाना जा रहा है उससे रिलेटेड बच्चों से इंफॉर्मेशन लेगा और फिर इसको स्टार्ट करेगा। फॉर एग्जांपल हम इन्वायरमेंट पढ़ा रहे हैं, हम बच्चों से पूछेंगे सबसे पहले कि हमारे इर्द गिर्द लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स कौन कौन सी हैं, तो बच्चे हमें बताएंगे जैसे क्लासरूम में चेयर्स होंगे, हम ह्यूमंस होंगे, तो ये लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स है। तो हम उसको रिलेट करके तो ये सारी जो चीज़ें हैं जैसे लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स हमारा मिल के इन्वायरमेंट बनाती हैं, तो ये बच्चों की प्रीवियस नॉलेज से लेके हम एक नया कंटेंट शुरू करते हैं, तो हम इसको कहते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ लेक्चर में इसको इंट्रोड्यूस करते हैं हम। थर्ड वन हमारे पास आता है कि the body of the lecture. इसमें हम क्या करते हैं कि ड्यूरिंग द लेक्चर हमने कौन कौन सी एक्टिविटीज़ प्लान करनी है, उसको असेसमेंट कैसे करनी है, तो ये हमारा बॉडी ऑफ लेक्चर में आ जाता है। फोर्थ वन में आ जाता है कंक्लूजन। जब हम लेक्चर अपने ऑडियंस को डिलीवर कर देते हैं तो आखिर पे हम मेन मेन पॉइंट्स होते हैं ना समराइज़ करते हैं, तो इसको हम कहते हैं कंक्लूजन। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है एडवांटेज। एडवांटेज मैंने पहले भी बताया है कि लेक्चर मेथड की एडवांटेज ये है कि ये टाइम बचाती है, क्योंकि बहुत सारे ऑडियंस को बहुत सारी इंफॉर्मेशन टाइम में देना दी जाती है, इसलिए ये टाइम बचाती है। थर्ड वन के बच्चों के पास जो प्रीवियस नॉलेज होता है वो नई नॉलेज के दरमियान एक लिंक बन जाता है, इसलिए प्रीवियस और न्यू नॉलेज का कंटेंट जो होता है उसके दरमियान में लिंकेज प्रोवाइड करता है। अब डिसएडवांटेज क्या है कि स्टूडेंट्स जो हो जाते हैं ना पैसिव रोल प्ले करते हैं। पैसिव रोल से मतलब ये कि बच्चे सिर्फ सुन रहे होते हैं और टीचर सिर्फ एक्सप्लेन कर रहा होता है, और यहाँ पे मतलब कि बच्चों से फीडबैक नहीं लिया जाता। अब पचास की क्लास है, पचास की क्लास में जो हम लेक्चर डिलीवर कर रहे होते हैं हम हर एक बच्चे से फीडबैक नहीं ले सकते, बहुत मुश्किल है। इसलिए हम इधर कहते हैं कि बच्चे जो होते हैं पैसिव रोल प्ले करते हैं, क्योंकि सिर्फ वो टीचर को सुन रहे होते हैं, क्योंकि सिर्फ टीचर बोल रहा होता है। रिकमेंडेशंस क्या हैं, आप अपने लेक्चर को इस तरह प्रिपेयर करें कि वो आपके ऑडियंस तक समझ आ जाए। और सेकेंडली जब आप लेक्चर प्रिपेयर कर रहे हो तो आपने अपने टॉपिक पर फोकस रखना है कि वो हर चीज़ कवर, क्योंकि हम ड्यूरिंग लेक्चर ऐसा नहीं हो सकता कि हम पूरे हर चीज़ कवर कर लें अपने टॉपिक में, क्योंकि ऐसा होता है कि जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है focus your topic, you can not cover everything in one lecture. एक लेक्चर में आप सारी चीज़ें कवर नहीं कर सकते, इसलिए मेन चीज़ पे फोकस रखना ज़रूरी है। थर्ड वन ये है कि जब आप लेक्चर प्रिपेयर कर रहे हो तो आप पाँच से लेकर नौ पॉइंट्स के एक आउटलाइन बना लें।
उनको बोर्ड पे लिख दें then one by one explain करें तो ये ईजी हो सकता है लेक्चर मेथड में। फोर्थ वन ये है कि जब आप पूरा लेक्चर एक्सप्लेन कर दें, तब उसको कंक्लूड कर दें समराइज़ कर दें और रिपीट कर दें अगर ऑडियंस को ज़रूरत है बार बार पॉइंट्स को रिपीट कर दें ताकि बच्चों को क्लियर हो जाए। और ये था हमारे पास लेक्चर मेथड। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे डेमोन्स्ट्रेशन मेथड पे या हम बनाएंगे डिस्कशन मेथड पे। Thank you.